वाकई एक पेशेंट के लिए बहुत मुश्किल भरा लाइक चॉइस होता है कि मैं किस आईवीएफ के डॉक्टर से अपना प्रोसीजर कराऊं, बिकॉज जैसे कि प्रोडक्ट्स इतने सारे मार्केट में होते हैं, जब आप कुछ भी लेने जाते हो तो आपको ये उलझन होती है कि मैं किस प्रोडक्ट को लूँ। सेम होल्ड्स ट्रू कि आप आईवीएफ जिससे करा रहे हो, आप किससे आईवीएफ कराओ, क्यों आप एक से कराओ और क्यों दूसरे से नहीं कराओ। डिग्री सबके पास बराबर होती हैं। तो इसके लिए पेशेंट्स को ये बहुत ज़रूरी है जानना, जब वो जाते हैं तो पहले चीज़ें प्रमुख की वो अपने IVF डॉक्टर से क्या-क्या सवाल पूछे, ये उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो एक डॉक्टर और पेशेंट का कनेक्ट और ट्रस्ट बहुत इंपॉर्टेंट होता है। जैसे आप एक खाना बनाते हो, अगर आप मान लीजिए एक सब्ज़ी बना रहे हो आज, तो सब्ज़ी में बेटर यही होगा, सब्ज़ी तभी अच्छी बनेगी अगर आपने सब्ज़ी को शुरू से लेके अंत तक आपने बनाया हो, मीन्स नमक कितना डला है, उसमें मसाले कितने डले हैं, वो सब एक ही बंदे ने डाला हो। ये नहीं कि एक सब्ज़ी के पीछे चार कुक लगे हैं, किसी ने नमक डाल दिया, किसी ने मसाले डाल दिए, फिर उसका रिजल्ट अच्छा नहीं होता है। तो सेम होल्ड ट्रूथ, अगर हम आईवीएफ करते करवाते हैं तो आपको ये जानना बहुत ज़रूरी है कि जो डॉक्टर जिससे आप ओपीडी में मिल रहे हो वही आपका आईवीएफ करेगा, या जो डॉक्टर अल्टीमेटली आपका आईवीएफ करने वाला है उससे आप कभी ना कभी ओपीडी प्रोसीजर के पहले ज़रूर मिलोगे। मीन्स वो डिसाइड करेगा कि आपको आईवीएफ की क्यों ज़रूरत है, आईवीएफ के पहले आपको किन टेस्ट कराने की ज़रूरत है। ये सब क्वेश्चंस आपने आपको अपने डॉक्टर से पूछने चाहिए, बिकॉज आईवीएफ एक ब्रॉड टर्म होता है। तो आईवीएफ एक ब्रॉड टर्म है, मीन्स उसमें बहुत सारी चीज़ें होती हैं, उसके अंदर भी बहुत सारे चीज़ें, सब सब चीज़ें होती हैं, छोटी छोटी चीज़ें होती हैं। तो वो एक डॉक्टर डिसाइड करता है कि इस पेशेंट का आईवीएफ है तो इसका आईवीएफ किस तरह से करना है, उस पेशेंट का अल्ट्रासाउंड कौन करेगा, पेशेंट के अंडे जो बनेंगे वो कौन देखेगा, अंडे की असेसमेंट कौन करेगा, पेशेंट को इंजेक्शन का डोज कौन डिसाइड करेगा, पेशेंट के अंडे कौन निकालेगा, जब भ्रूण बनेंगे तो भ्रूण कौन डालेगा। तो ये सारी चीज़ें एक बंदे की होनी चाहिए, शुरू से लेकर के भ्रूण बनने तक एक आदमी होना बहुत ज़रूरी है, एक डॉक्टर जो आपको समझे। आईवीएफ सिर्फ ये नहीं होता है कि आप एक भ्रूण बनवा लो, अपने अंदर डलवा लो, आपके इमोशंस भी इससे अटैच होते हैं, एक इमोशनल वैल्यू होता है, मेंटल स्ट्रेस होता है। आप जब भी पढ़ोगे, स्टडीज़ देखोगे, उसमें लिखा हुआ है कि स्ट्रेस अगर आप ज़्यादा लेते हो तो success rate कम मिलने के चांसेस होते हैं। तो आपका डॉक्टर ऐसा होना चाहिए जिससे कि आपकी और डॉक्टर के साथ में कनेक्ट हो सके। दूसरा, आप ये पूछो कि जो आईवीएफ की लैब है, एम्ब्रियोलॉजी की लैब, वो कैसी है, आपका एम्ब्रियोलॉजिस्ट कैसा है, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। आपका जो डॉक्टर है उसके पास सारे स्किल्स हैं कि नहीं, कि वो सारा प्रोसीजर कर सकता है कि नहीं, आपके वो सारे सवालों के जवाब दे सकता है कि नहीं, वो जो डॉक्टर उसका पेशेंस लेवल कैसा है, वो आपको टाइम दे रहा है कि नहीं।
ये सारे चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट एक ivf specialist को डिसाइड करने के पहले। उसके बाद आप कहीं भी आईवीएफ कराओ वो तो आपकी इच्छा है। सेकेंडली आपको ये भी देखना बहुत ज़रूरी है जब आप वेटिंग एरिया में बैठते हो कि उस डॉक्टर के फीडबैक क्या है। जैसे आप गूगल पे रिव्यू करोगे तब आपको फीडबैक्स मिलते हैं, प्लस आपको लाइव फीडबैक मिलते हैं। लाइव फीडबैक मीन्स जब आप ओपीडी में बैठे हो वेटिंग एरिया में, वहाँ भी पेशेंट्स आते हैं। अब आईवीएफ देखिए ऐसी ब्रांच है जिसमें कि फेलियर्स होंगे ही, आईवीएफ है तो फेलियर है। तो जो बहुत सारे पेशेंट जो बाहर बैठे रहेंगे वो कुछ पॉजिटिव वाले बैठे रहेंगे, कुछ फेलियर वाले बैठे रहेंगे। कुछ डॉक्टर्स ऐसे हैं जो कि ऑब्स्टेट्रिक नहीं करते हैं, मीन्स प्रेगनेंसी के बाद नहीं देखते हैं, तो उनके पास तो पॉजिटिव वाले पेशेंट बाहर कम बैठे रहेंगे। उस केस में जो फेलियर वाले पेशेंट रहते हैं उनसे भी आप फीडबैक ले सकते हो कि उस डॉक्टर ने आपके साथ किस तरह का बिहेवियर किया, उसने क्यों क्या किया, क्या पॉइंट्स बचे थे, क्यों उसका आईवीएफ फेल हुआ। जो पॉजिटिव है उससे तो आप अच्छा फीडबैक लोगे, पर जिनका नहीं हुआ, क्योंकि आईवीएफ ऐसा ब्रांच है जिसमें नहीं भी हो सकता है। आप बड़े-बड़े सेलिब्रिटीज़ के बारे में पढ़ो, उनका भी आप देखोगे कि कितने अटेम्प्ट में उनके आईवीएफ साइकिल्स हुए हैं। वो तो बॉडी का रिस्पॉन्स है, उसमें डॉक्टर कुछ नहीं कर सकता, पेशेंट भी कुछ नहीं कर सकता। आपको भी उसमें बुरा नहीं मानना चाहिए, मतलब आपको ये नहीं फील होना चाहिए कि आपने कुछ गलती करी है। लेकिन आपको ये सुनना पेशेंट का फीडबैक बहुत ज़रूरी है कि पेशेंट के ऊपर पूरी मेहनत की गई कि नहीं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि मेहनत हुई कि नहीं, उस डॉक्टर ने पेशेंट पे मेहनत करी कि नहीं, ये भी देखना आपका काम है। उसके बाद आपका देखना काम है कि स्टाफ किस तरह से बिहेव कर रहा है पेशेंट्स के साथ, क्योंकि एक टीम वर्क होता है, वो किस तरह से कर रहे हैं, शुरू से लेके अंत तक कैसे ले जा रहे हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है जानना। ये सब चीज़ें बहुत मायने रखती हैं। आपको डॉक्टर हर चीज़ रियल टाइम दिखा रहा है कि नहीं, ट्रांसपेरेंट है कि नहीं सिस्टम। बहुत सारे ऐसे पेशेंट होते हैं जिनके पास आईवीएफ की ना रिपोर्ट होती है, ना उनके ब्लड टेस्ट की भी रिपोर्ट नहीं होती जो आईवीएफ के दौरान किया होता है। तो पेशेंट्स के लिए ये बहुत ज़रूरी है कि वो अपनी सारी रिपोर्ट्स कलेक्ट करें, ऐसे जगह पे जाए जहाँ पे कि डॉक्टर्स पेशेंट को अपनी रिपोर्ट्स भी दे रहे हैं। ये बहुत ज़रूरी है ट्रांसपेरेंसी आपके लिए कि आपके जो बातें कर रहे हैं, आपको बता रहे हैं कि भ्रूण क्या होता है, अंडे क्या होते हैं। हमने ऐसे भी मरीज़ देखे हैं अपने ओपीडी में जिन्होंने आईवीएफ तो करा लिया लेकिन उनको यही नहीं पता है कि अंडा, भ्रूण, शुक्राणु क्या होते हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको असेस करके तभी एक ivf specialist को डिसाइड करना चाहिए। तो बेसिकली वो किस तरह से बिहेव कर रहे हैं, उनका आउटलुक कैसा है, उनमें नॉलेज है कि नहीं, उनमें चिड़चिड़ापन कितना है, वो आपकी क्वेरीज कितनी सुन सकते हैं, आपको कितने समय पे आपका साथ देंगे, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। प्लस स्किल तो बहुत मायने रखता है, उनमें स्किल है कि नहीं, वो खुद कर रहे हैं कि नहीं, कि उन्होंने किसी और पे आपको डाल दिया। ये सारी चीज़ें जब एक साथ इकट्ठी होती हैं पूरी टीम के साथ, तभी आपकी आईवीएफ साइकिल सक्सेसफुल होती है। ये एक बड़ा एक प्रोजेक्ट होता है, जिस तरह का चीज़ होता है, जैसे बेबी प्रोजेक्ट हो रहा है, हम प्रोजेक्ट बेबी कर रहे हैं, उस तरह का चीज़ है। तो उसमें आपको ये सब चीज़ें देखनी पड़ेंगी।